नमस्कार, मैं सुदीप्त त्रिपाठी और आप देख रहे हैं द लोकतंत्र। आज हम बात करेंगे एक बेहद ही गंभीर मुद्दे पर, ऑनलाइन गेमिंग और सट्टेबाजी के दुष्चक्र के ऊपर। ऑनलाइन गेमिंग और सट्टेबाजी ने युवाओं को बर्बादी के कगार पर खड़ा कर दिया है। यह वीडियो एक सचेतक है ताकि आप इस जाल में फंसने से बच सकें। लेकिन इससे पहले कि मैं अपनी बात शुरू करूं, आप यह वीडियो देखिए।
तुमने गेम खेला, कितने पैसे गंवाए?
अभी मेरे ऊपर छियानवे लाख रुपए का कर्ज है।
कितने?
छियानवे लाख रुपए।
छियानवे लाख रुपए का कर्ज है।
यस सर, मे, मेरी माँ टीचर है सर।
तुम्हारी माँ
टीचर है और मेरी माँ हमसे बात नहीं करना चाहती हैं क्योंकि हम अगर हमको कुछ हो भी जाएगा रोड पे ना, वो देखने नहीं आएंगे।
इसलिए कि तुमने खेला और उसके बाद कर्ज है।
हाँ, और लोग परेशान करते हैं
तुमने कहा किससे किससे कर्ज ले लिया? मैं तो छियानवे लाख रुपए जानना चाहता हूं बेटा, रकम होती है, कहां से पैसे ले लिए?
सर। बहुत तरीके हैं सर, पहले लोग से लिए, उसके बाद सर जब किसी को लत हो गई सर, फ्रॉड भी किए हैं सर।
तुमने फ्रॉड भी किया।
यस सर।
बिल्कुल मत रो।
सर कल हमने सुसाइड अटेम्प्ट किया था लेकिन बच गए।
हाँ। नहीं, सुसाइड नहीं, नहीं,
बचा लिया लेकिन घर वाले बात नहीं करना चाहते सर।
घर वाले बात नहीं करे तो हम यहां आया करो रोज, और वहां आके बैठा करो, रोज आया करो, मुझसे बात किया करो।
तो है sir, sir, B, sir JEE mains qualify है मेरा सर, लेकिन लेकिन बी, बीटेक की फीस हम हार गए जुआ में।
जेईई मेंस क्वालिफाई है, बीटेक की फीस हार गए जुए में।
उम्मीद है कि आपने इस वीडियो को देखा होगा। सोशल मीडिया पर यह वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल है। आप इस वीडियो को देखिए और उसकी भयावहता को भी महसूस कीजिए। हमें इस बात को गहराई से समझने की ज़रूरत है कि ऑनलाइन गेमिंग अब महज एक खेल नहीं रह गया है। यह युवाओं के लिए एक गंभीर लत बन चुका है। पहले यह शौक के रूप में शुरू होता है, फिर धीरे-धीरे लत और उसके बाद सट्टेबाजी का रूप ले लेता है। तेजी से अमीर बनने के सपने दिखाने वाले भारी भरकम विज्ञापनों और आसान एक्सेस के कारण युवाओं को इस जाल में फंसना बेहद आसान हो गया है। एक साधारण खेल से शुरू होकर यह मामला सट्टेबाजी तक पहुंच जाता है। युवा जल्दी पैसे कमाने के लालच में न केवल अपना समय बर्बाद कर रहे हैं, बल्कि कर्ज में भी डूब रहे हैं। और जब कर्ज का बोझ बढ़ता है तो मानसिक तनाव उन्हें खुद को नुकसान पहुंचाने की हद तक ले जाता है। अब सवाल उठता है कि सरकारें क्या कर रही हैं। सरकारों की जिम्मेदारी है कि इस खतरनाक ट्रेंड पर सख्त नजर बनाए रखे। लेकिन जब मेघालय सरकार जैसे राज्य ऑनलाइन लॉटरी पोर्टल लॉन्च करते हैं तो यह बड़ा सवाल खड़ा होता है कि क्या सरकारें खुद युवाओं को इस जाल में धकेल रही हैं।
इस तरह के कदम न सिर्फ गेमिंग की लत को बढ़ावा देते हैं, बल्कि युवाओं को सट्टेबाजी के खतरनाक चक्र में फंसा देते हैं। ऑनलाइन गेमिंग को महज मनोरंजक तक सीमित रखना चाहिए, लेकिन यह मनोरंजन से बढ़कर सट्टेबाजी तक पहुंच गया है। सरकार को सट्टेबाजी पर कड़े कदम उठाने की जरूरत है। आपने अगर वीडियो देखा होगा तो आप यह समझ रहे होंगे कि यह किस कदर हमारे युवाओं को खोखला कर रहा है। हमें यह समझना होगा कि यह एक फिसलन भरी राह है। अगर इसमें एक बार फंसे तो बाहर निकलना बेहद मुश्किल हो जाता है। युवाओं को विशेषकर सजग रहना होगा और परिवारों को भी इस पर खुलकर बात करनी होगी। खासतौर पे टीनेजर्स को तो बिल्कुल इस गेम से, इस ऑनलाइन गेमिंग की लत से अपने आप को बचाए जाने की ज़रूरत है। यह वीडियो एक चेतावनी है। ऑनलाइन गेमिंग और सट्टेबाजी आपके भविष्य को तबाह कर सकती है, इसलिए ज़रूरी है कि आप अपने कदम सोच समझकर उठाएं। जल्द अमीर बनने के सपने के पीछे भागने की बजाय सतर्क रहें और इस खतरनाक जाल से खुद को दूर रखें। बहुत बहुत धन्यवाद।